हेलो एवरीवन, आज हम देखने जा रहे हैं class 10th history का chapter print culture and the modern world. तो प्रिंट कल्चर के बारे में हम जानेंगे और मॉडर्न वर्ल्ड को कैसे प्रिंट इंपैक्ट करेगा, या फिर हम ये देखेंगे कि किस तरीके से प्रिंट की शुरुआत होती तो है पर आज तक की जो स्टोरी रही है प्रिंट की, मतलब मॉडर्न वर्ल्ड तक की, वो कैसी रही है, ये जो टाइम पीरियड है ना, वो हम देखने वाले हैं आज के हमारे इस चैप्टर के अंदर। पहली बात मैं ये करता हूं कि इस चैप्टर, मतलब जिसका नाम है प्रिंट कल्चर, जिसमें हम प्रिंट्स की बात करते हैं, इस चैप्टर के अंदर थ्री पार्ट्स हैं, ईस्ट एशिया, यूरोप और इंडिया। ईस्ट एशिया वाला पार्ट हमने कवर कर लिया है। यूरोप के अंदर भी हम कई सारे टॉपिक्स को कवर करते हुए अब हम पहुंच चुके हैं the print revolution and its impact तक। मतलब आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो रहेगा the print revolution and its impact, कि एक प्रिंट रेवोल्यूशन आखिर था क्या और उसका इंपैक्ट क्या पड़ता है लोगों के ऊपर। तो सबसे पहले हमने कई सारी कई टाइप के रेवोल्यूशन तो देखे हैं, ठीक है, हमने फ्रेंच रेवोल्यूशन देखा है, ठीक है, हमने रशियन रेवोल्यूशन भी देखा है। तो ऐसे में क्या ये प्रिंट रेवोल्यूशन भी कुछ ऐसा ही रेवोल्यूशन था कि लोग निकल पड़े थे डंडे वगैरह लेके और मतलब पूरा एकदम माहौल बना दिया था? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। प्रिंट रेवोल्यूशन लाना कुछ अलग था। रेवोल्यूशन का मतलब अगर मैं बताऊं आप लोगों को, रेवोल्यूशन का मतलब होता है एक चेंज, एक चेंज को लेकर आना, उसे हम कहते हैं एक रेवोल्यूशन लाना। अब रेवोल्यूशन जो है ना, वो किसमें आने वाला था? प्रिंट्स में आने वाला था। अब प्रिंट में कैसे रेवोल्यूशन आने वाला था? तो देखो, पहला रेवोल्यूशन अगर हम बात करें, पहले चेंज की हम बात करें, तो सबसे पहला होगा पढ़ने वाले लोग, जो बुक्स को पढ़ा करते थे। पहले जो बुक्स थी वो सिर्फ और सिर्फ जो एरिस्टोक्रेट्स हुआ करते थे, एलिट्स हुआ करते थे, पैसे वाले, उनके पास ही हुआ करती थी। सेकंड फिर चेंज ये आएगा कि बुक्स का प्रोडक्शन। पहला तो क्या होगा कि पहले जब अमीर लोग पढ़ा करते थे, अब अमीर लोगों से अब जो बुक्स है वो गरीब लोगों तक आने वाली थी, रिचेस से वो पुअर्स तक आने वाली थी। अब जो पुअर्स होंगे वो भी बुक्स को बाय करके पढ़ सकते होंगे। सेकंड जो आने वाला था चेंज, वो आने वाला था उसके प्रोडक्शन में। पहले प्रोडक्शन कम हुआ करता था तो लोगों तक पहुंच भी बुक्स ही कम हुआ करती थी, पर अब लोगों के अंदर जो एक बुक्स को देखने की, पढ़ने की एक जो वो एक होती है, जो कहते हैं ना, अंदर से एक वो इंट्यूशंस आते हैं कि हाँ ये पढ़ना है, तो बस वही वो अब बढ़ गई थी, डिमांड बढ़ गई थी। इसके कारण अब हम देखेंगे प्रोडक्शन बढ़ेगा। तीसरा चेंज ये होगा रीच। तीसरा चेंज जो है, थर्ड चेंज होगा रीच। अब ये रीच क्या होता है? रीच मतलब लोगों तक उसका पहुंचना। पहले जो बुक्स थी वो बहुत ज्यादा महंगी थी, बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव थी, जिसके कारण हर कोई जो लोग है, हर कोई जगह तक बुक्स नहीं पहुंचा करती थी, मतलब हर कोई पर्सन जो है बुक्स को नहीं पढ़ सकता था। पर अब जो प्रिंट रेवोल्यूशन आया था उसके कारण बुक्स जो थी वो हर किसी की रीच में आ चुकी थी, कोई भी पर्सन जो था वो बुक को बाय कर सकता था। हम ये देखते हैं कि प्रिंट रेवोल्यूशन जो है उसकी अब शुरुआत हो जाती है। अब थोड़ा ढंग से समझते हैं, थोड़ा उसके ब्रीफ में आते हैं कि आखिर ये प्रिंट रेवोल्यूशन क्या था, प्रिंट रेवोल्यूशन के होने से क्या इंपैक्ट पड़ता है पूरी सोसाइटी के ऊपर, बुक्स के प्रोडक्शन के अंदर, ये सारी चीजें हम जानने वाले हैं आज के हमारे इस एक सिंगल वीडियो में। प्रिंट रेवोल्यूशन, तो सबसे पहले ये एक डेवलपमेंट नहीं था, ये तो एक वे था कि किस तरीके से बुक्स को प्रोड्यूस किया जाए। डेवलपमेंट क्या होता है तो देखो, फ्रेंच रेवोल्यूशन एक डेवलपमेंट था। फ्रेंच रेवोल्यूशन एक डेवलपमेंट था क्योंकि वहां पे कोशिश की गई थी कि मोनार्की को खत्म करके वहां पे रूल बाय पब्लिक लाया जाए, मतलब जो पब्लिक का जो रूल है ना वो वहां पे बनाया जाए। पर जो प्रिंट रेवोल्यूशन है वो ऐसा कोई डेवलपमेंट नहीं लाने वाला था, वो लाने वाला था एक चेंज कि जिससे प्रोडक्शन जो है बुक्स का वो बढ़ाया जा सके। तो किस तरीके से हम बुक्स को प्रोड्यूस करते हैं वो हम देखते हैं प्रिंट रेवोल्यूशन के अंदर कि किस तरीके से हम बुक्स का जो प्रोडक्शन है उसे बढ़ा सकते हैं, उसे ही हम प्रिंट रेवोल्यूशन कहते हैं। अब जब भी हम प्रिंट रेवोल्यूशन की बात करेंगे, प्रिंट रेवोल्यूशन के अंदर हम कुछ चीजों को देखेंगे। कुछ चीजें कौन कौन सी है तो मैं वो बता देता हूं कि इस प्रिंट रेवोल्यूशन के आने से अब जो लीव्स है, मतलब लोगों की जो जिंदगियां हैं वो अब चेंज होने वाली थी। अब चेंज कैसे होने वाली थी तो देखो बच्चों, जब भी आपकी लाइफ में नॉलेज आएगी ना तो आप अपने आप को कुछ अलग फील करने लग जाओगे, थोड़ा सा चेंज आपकी हर एक एक्टिविटी में आ जाएगा। कैसे? आपका जो एटीट्यूड है हर किसी चीज को लेने का देने का, ये सारी चीजें आपकी बदल जाएगी। तो देखो लेट सपोज है ना, पहले आप जब एक अपनी टीन एज में हो अभी आप सभी लोग, तो आपका जो एटीट्यूड रहता है ना हर एक चीज के लिए वो एक, एकदम ना एग्रेसिव रहता है, एरोगेंट रहता है कि लाइक जो भी है देख लिया जाएगा, आपको टेंशन वाली बात थोड़ी है। तो अब ऐसे में अभी जो आप जब आपके पास एक नॉलेज आ जाएगी, जब आपको समझ आ जाएगी ना इन चीजों की, तो आप क्या करोगे, आप बड़े ही पोलाइट हो जाओगे हर किसी चीजों के लिए। आप लोगों के लाइक उस वे को समझने की कोशिश करोगे, आप अपने आप को समझोगे, आप दूसरों के पॉइंट को समझोगे कि आखिर वो कह क्या रहा है। पर जब आप अपने टीनेज में होंगे, आप एरोगेंट होंगे, आप समझोगे ही नहीं कि क्या बोल रहा है, क्यों बोल रहा है, उल्टा आप उसको चुप कराने की कोशिश करोगे तो भाई तू चुप रहे, मैं बता देता हूँ क्या है। तो ये जो एक बिहेवियर है, ये जो एटीट्यूड है ना, ये कब आएगा, जब आप टीनेज में होगे। जैसे जैसे आपके पास नॉलेज आएगी, जैसे आपके पास आइडियाज आएंगे, तो आप पोलाइट हो जाओगे, आपका जो बिहेवियर है वो बहुत ज्यादा पोलाइट हो जाएगा। तो हमने क्या देखा, नॉलेज आएगी तो हम अपने आप पोलाइट होंगे। ठीक इसी तरीके से जब नॉलेज आएगी तो लोगों की जिंदगियां भी चेंज होने लग जाएगी। देखो बच्चों, हमेशा याद रखो कि जो एक नॉलेज है, जो पढ़ाई है ना, वो आपकी पूरे लाइफ को चेंज करके रख सकती है। मतलब आप जो सोच नहीं सकते आप वो बन सकते हो, पर उसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है नॉलेज, क्योंकि जब तक नॉलेज आपके पास नहीं होगी आप अपनी लाइफ में कुछ नहीं कर सकते। और नॉलेज का मतलब कभी भी बुकिश नॉलेज नहीं होता है। नॉलेज का मतलब होता है बिहेवियरल नॉलेज, सोसाइटल नॉलेज। आपको सोसाइटी के बारे में पता होना चाहिए, आपको ये पता होना चाहिए आपके आसपास में क्या चल रहा है, आपको ये पता होना चाहिए कि आप कहाँ रह रहे हो, जैसे कि ज्योग्राफी में हम आपको बताते हैं। आपको ये पता होना चाहिए आपके पास राइट्स कौन कौन से हैं, जो कि हम आपको सिविक्स में बताते हैं। और आपको ये भी पता होना चाहिए कि हाँ, आज जो हमारी सोसाइटी है वो सोसाइटी जो है कुछ नई नहीं है, पहले भी ऐसी सोसाइटी हुआ करती थी, तो ऐसे में वो सोसाइटी कैसे हुआ करती थी, क्या वो काम किया करती थी, किस वजह से उस सोसाइटी को हमारा बैकबोन बोला जाता है, किस वजह से उस सोसाइटी को हमारा बेस बोला जाता है, वो हम पढ़ेंगे आपको History के अंदर। मतलब बात इतनी ही है कि सोशल साइंस जो है वो आपको बताती है कि असली नॉलेज क्या होती है। असली नॉलेज साइंस मैथ्स वो नहीं है, असली नॉलेज ये है कि आप किस तरीके से सोसाइटी में बिहेव करते हो, सोसाइटी को समझते हो, सोसाइटी को जानते हो, और ये सारी चीजें आपको सिर्फ एक ही जगह देखने को मिलती है और वो है सोशल साइंस। तो चलो सोशल साइंस के बारे में इतना ही डिस्कशन, अब बात करते हैं हम कैसे लाइफ को चेंज करने वाले थे। ठीक है, लाइफ चेंज होने वाली थी, रिलेशनशिप जो है इंफॉर्मेशन का नॉलेज के साथ वो भी चेंज होने वाला था। पहले हमारे पास कुछ भी इंफॉर्मेशन होती थी तो एक जगह से दूसरी जगह तक ले जाना भी उसको मुश्किल होता था, पर अगर अब किसी के पास इंफॉर्मेशन है, अब किसी के पास अगर नॉलेज है, तो उसको ज्यादा से ज्यादा एरियाज तक बढ़ाया जा सकता है, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक उसे पहुंचाया जा सकता है। अब हम ये देखते हैं ना कि हाँ, अब लोग जो थे ना वो बहुत ही ज्यादा इन्फ्लुएंस हो रहे थे बुक्स से। अब देखो बुक्स जो होती है उसमें किसी ना किसी पर्सन के आइडियाज होते हैं, ठीक है ना। अब लेट सपोज मैंने अगर कोई बुक अगर देखी, कोई बुक अगर मैंने समझी, तो उसमें मुझे ध्यान जानने को मिला कि हाँ जो वर्ल्ड होता है वो बड़ा ही अच्छा है, वर्ल्ड के अंदर हमें एटीट्यूड नहीं रखना चाहिए, पोलाइट रहना चाहिए, हमें अपना बिहेवियर सॉफ्ट स्किल्स अच्छी करनी चाहिए। ये सारी चीजें मैंने एक बुक में पढ़ी। पहले मैं चीजों को नहीं जानता था, पर जैसे ही मैंने एक बुक पढ़ी तो उससे मुझे ये आइडियाज मिले, तो मैं उन आइडिया से इन्फ्लुएंस हुआ कि हाँ सच्ची में मुझे अपनी लाइफ को चेंज करना पड़ेगा, उसके अंदर ये सारे चेंजेस लाने पड़ेंगे। तो होता क्या है ना कि कभी जब हम बुक्स को पढ़ते हैं, कोई अलग अलग टाइप के ऑथर्स को हम देखते हैं, उनके बारे में समझते हैं, तब हम उनके आइडियाज से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं। अब आइडिया से इन्फ्लुएंस होना, और अगर हम बात करें इस चैप्टर की, उसके टाइम पीरियड की, तो देखो हम ये देखते हैं कि यहाँ पे लगभग लगभग फिफ्टीन सेंचुरी की बात की जा रही है। फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर, या फिर मैं बात कहूँ थोड़ा और अगर हम आगे चलते हैं एटीन सेंचुरी तक हम पहुंच जाते हैं, तब हम यही तो देखते हैं कि एटीन सेंचुरी, फिफ्टीन सेंचुरी से लेकर एटीन सेंचुरी के अंदर सोसाइटी अब चेंज होने वाली थी। चेंज इस तरीके से होने वाली थी कि अब लोगों को चाहिए था कि अब जो मोनार्की है ना वो खत्म हो जाए, मोनार्की खत्म हो और हमारा रूल आए। वो हम कब देखते हैं? हम देखते हैं वो एटीन सेंचुरी के अंदर 1789 the French revolution. French revolution के अंदर ये पहली बार कोशिश की गई थी कि अब हमें सोसाइटी को चेंज करना है। पर सोसाइटी को चेंज करना है ये आइडियाज लोगों तक आया कैसे? तो लोग जो थे वो बुक्स पढ़ा करते थे, बुक्स में वो देखा करते थे, कुछ राइटर्स ऑथर्स ने बोला कि फ्रीडम जैसी कोई चीज होनी चाहिए, हमारे पास डेमोक्रेसी होनी चाहिए, ये चीजें कभी किसी ने बोल दी होगी। तो ऐसे में लोगों ने पढ़ा, समझा और लोगों ने सोचा कि हाँ ऐसा तो होना चाहिए। तो लोगों ने उस नॉलेज का यूज किया, उस नॉलेज से वो लोग इन्फ्लुएंस हुए और अभी तक का जो भी पॉपुलर परसेप्शन बन रखा था ना उसे चेंज करने की उन्होंने कोशिश करी। उन्होंने बोला कि अब हमें ये जो इंस्टीट्यूशन के जो ये जो अभी तक के इंस्टीट्यूशन और अथॉरिटीज के जो रूल चलते आए हैं ना, वो उन सभी रूल्स को अब हमें चेंज करना होगा।
उस चेंज को लाने के लिए अब कोशिशें करी जानी थी। तो पॉपुलर परसेप्शंस जो होते हैं इंस्टीट्यूशन और अथॉरिटीज के आने से अब वो बनने वाले थे। तो अब ये जो पॉपुलर परसेप्शंस थे वो बन चुके थे, अब लोगों को चेंज चाहिए था। अथॉरिटीज का जो रूल था वो अब खत्म होने वाला था, अब अथॉरिटीज किसी को भी नहीं चाहिए थी। अथॉरिटीज की बात को अगर हम साइड करते हैं तो अब हम आते हैं इस चैप्टर पे। अब इस चैप्टर के अंदर हम देखेंगे एक नया रीडिंग पब्लिक। अब ये एक टॉपिक भी है, अगर मैं बता दूं तो इस वाली पूरे मेन टॉपिक का ये सब टॉपिक है A new Reading public. एक नई रीडिंग पब्लिक, नए रीडिंग लोग जो थे वो अब लोगों के सामने आने वाले थे। और ये क्यों पॉसिबल हुआ था? ये पॉसिबल हुआ था Printing Press के कारण। ये पॉसिबल हुआ था Printing Press के कारण, क्योंकि Printing Press आती है तभी लोगों को लगता है कि बुक्स को बढ़ाना चाहिए, हर जगह से बुक्स की डिमांड आती है, बुक्स लोगों तक पहुंचती है और लोग जो है अब एक रीडिंग पब्लिक बन जाते हैं, रीडरशिप एक अच्छी बन जाती है। अब हम ये देखते हैं कि जैसे ही एक नई Printing Press लोगों के सामने आती है, नया मेथड आता है प्रोडक्शन का, तो प्रोडक्शन के नए मेथड के साथ ही एक नया रीडिंग पब्लिक भी आता है। मतलब जैसे ही बुक्स बढ़ने लगती है, लोगों तक पहुंचने लगती है, नए नए लोग जो है वो बुक्स को पढ़ना चाहते हैं, नए ज्यादा से ज्यादा जो रीडरशिप बेस है वो उसको बढ़ाना चाहते हैं। अब ये क्यों हो रहा था, आखिर एक नई रीडिंग पब्लिक ही क्यों बनती है? तो उसके भी कुछ कारण थे। कारणों की अगर हम बात करें, कॉजेस की हम बात करें, तो सबसे पहला ये था ना कि जैसे ही Printing Press आती है, Printing Press के आने से जो बुक की कॉस्ट थी वो अब रिड्यूस होने वाली थी। पहले जो बुक की कॉस्ट आती थी ज्यादा होती थी, एक्सपेंसिव बुक्स होती थी, और एक्सपेंसिव बुक्स होने के कारण हर कोई उस बुक को बाय नहीं कर पाता था। पर अब जैसे ही Printing Press आती है उसके कारण बुक्स की कॉस्ट जो होती है वो कम हो जाती है, और बुक्स की कॉस्ट जैसे ही कम होती है ज्यादा से ज्यादा जो लोग होते हैं वो उसे बाय करते हैं और बुक्स की रीच बढ़ जाती है। साथ ही हम ये देखते हैं प्रोडक्शन इंक्रीजेस। जैसे ही बुक्स की कॉस्ट कम होती है वैसे ही उसका प्रोडक्शन बढ़ाया जाता है, क्योंकि लोगों की डिमांड भी डिमांड भी जो होती है बुक्स के लिए बढ़ जाती है। फिर हम ये देखते हैं टाइम एंड लेबर डिक्लाइन। जो पहले टाइम लगता था, जो लेबर लगता था एक बुक को बनाने में, वो अब चेंज होने वाला था, क्योंकि टाइम और लेबर जो था वो डिक्लाइन हो रहा था। टाइम और लेबर डिक्लाइन इसलिए ही हो रहा था क्योंकि हम ये देखते हैं कि हाँ, जो बुक्स बनाई जा रही है ना नई वाली, उन बुक्स के अंदर प्रोडक्शन का एक नया मेथड मतलब Printing Press आ चुका है। तो Printing Press के आने से बुक्स का प्रोडक्शन बढ़ जाता है। अब इसका रिजल्ट क्या होता है, देखो, जब भी कोई चीज होती है लाइफ के अंदर या कभी भी सोसाइटी के अंदर कोई भी नई चीज होती है तो उसका इम्पैक्ट भी सोसाइटी में अपनी लाइफ के अंदर जरूर पड़ता है, क्योंकि हम जानते हैं कि ये क्या है, ये एक सोसाइटी है और इसके अंदर अगर कोई भी नई चीज हमें देखने को मिलेगी, कोई भी कोई नया लाइक एक पॉसिबल आउटकम होगा ना उसका, उसका कोई ना कोई हमें रिजल्ट जरूर देखने को मिलेगा। अब ये रिजल्ट क्या हो सकता है मैं उसकी बात भी कर लेता हूं। तो जैसे ही Printing Press मार्केट में आती है, कॉस्ट कम होती है, प्रोडक्शन बढ़ता है, टाइम और लेबर जो है बुक्स को प्रोड्यूस करने में वो कम हो जाता है, वैसे ही पूरे मार्केट के अंदर हम देखते हैं कि जो बुक्स होती है वो फ्लड कर जाती है, मतलब एकदम है ना हर जगह बुक्स ही बुक्स, बुक्स ही बुक्स, बुक्स ही बुक्स, जिसके कारण बुक्स की कॉस्ट बहुत कम ज्यादा कम हो जाती है और जो लोग होते हैं ज्यादा से ज्यादा अब बुक्स को बाय करना चाहते थे, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक अब जो बुक्स थी ना वो फैलने लग जाती है। हमने गुटेनबर्ग वाले टॉपिक में देखा था कि गुटेनबर्ग प्रेस आती है, उसके बाद जो जर्मनी के पब्लिशर्स होते हैं वो क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं ताकि वो Printing Press को फैला सके, ताकि वो वहां पे जाके प्रोडक्शन कर सके और लोगों तक बुक्स को पहुंचा सके। साथ ही हम ये भी देखते हैं कि वो जो बुक सेलर्स होते हैं उनका सबसे बड़ा मोटिव होता है पैसा कमाना, और पैसा कमाने के लिए वो हर जगह बुक्स को फैलाना चाहते थे और उसकी कोशिशें वो बहुत ज्यादा करते हैं। कुछ यही रिजल्ट हमें देखने को मिलता है Printing Press से, क्योंकि Printing Press ने पूरे मार्केट को फ्लड करके रख दिया था, मतलब पूरे मार्केट को बुक्स से भर दिया गया था। अब जैसे ही लोगों के पास एक्सेस आता है बुक्स का, एक नया कल्चर आता है लोगों के लिए जिसको हम कहते हैं एक रीडिंग कल्चर, जो आपने शुरुआत में ही इस चैप्टर के नाम में ही पढ़ा था, प्रिंट कल्चर। अब लोगों के अंदर प्रिंट कल्चर डेवलप होने वाला था। अब वाकई में अब हम समझेंगे प्रिंट कल्चर होता क्या है। हम बात कर रहे हैं एक नए कल्चर की जिसको हम कहते हैं रीडिंग का नया कल्चर। अब ये नया रीडिंग कल्चर क्या था, तो देखो एक ऐसा दौर, एक ऐसे टाइम पीरियड की, ये याद रखना ये इस पूरे चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसमें आपको एकदम अच्छे से ध्यान करना पड़ेगा। और ध्यान यही करना पड़ेगा कि देखो एक नया रीडिंग कल्चर, नया रीडिंग कल्चर कैसे है, तो देखो कल्चर जब डेवलप होता है, जब हमारे लोगों को लगने लगे कि ये तो हम सभी का सेम है, मतलब अगर लेट सपोज मुझे ये लगने लगे कि सोशल साइंस पढ़ाना तो लाइक लाइक सोशल साइंस मुझे सभी को पढ़ाना है, ठीक है, और सभी को ये लगे कि हमें सोशल साइंस पढ़ना है, मतलब सभी लोगों का जो माइंडसेट है वो एक जैसा जब हो जाएगा उसे हम कहते हैं कल्चर। एक टाइम पीरियड की बात की गई, एक एक समय सीमा की बात की गई, आप ये समझ लो फिफ्टीन फिफ्टी से लेके सेवनटीन हंड्रेड के बीच में एक ऐसा टाइम पीरियड चलता है जब लोगों को ये लगने लगता है कि हमें बुक्स तो पढ़नी ही पढ़नी पड़ेगी, अगर हमने अपनी लाइफ में बुक नहीं पढ़ी है तो हम कुछ भी लाइफ में कर नहीं सकते। जैसे कि अगर आप देखते हो आपके घर वालों का परसेप्शन रहता है कि बच्चों अभी पढ़ लो, ठीक है, हमने तो लाइफ में नहीं पढ़ा पर आप पढ़ लो, क्योंकि आप जो है वो चेंज ला सकते हो। उन्हें जो पढ़ने की एक वैल्यू है ना वो पता है, तो वो आपको हमेशा बस एक ही राय देंगे, बच्चा पढ़ लो। तो पढ़ लो, उनके माइंड में ये चीज क्यों आई, क्योंकि वो जानते हैं कि रीडिंग जो है एक चेंज ला सकता है उनकी लाइफ में। तो बस यही चेंज जो तो था ना वो 1550 से 1700 के बीच में उन लोगों को लग रहा था कि हम लोगों को और कुछ भी नहीं पर हमें बुक तो पढ़नी ही है, और बुक को पढ़ने वाले को हम कहते हैं रीडर्स। तो हमें क्या पढ़ना है, एक रीडर बनना है। और ज्यादा से ज्यादा जब लोगों को रीडर बनना रहेगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों का मोटिव सेम रहेगा कि हमें बुक्स पढ़नी है, तो उसे ही तो हम एक कल्चर कह देंगे कि अब लोगों के बीच में एक कल्चर आता है। कल्चर यही आता है कि हाँ, कि अगर मैं पढ़ता हूँ तो भाई तुम भी पढ़ो, तुम पढ़ते हो तो भाई तुम्हारा पड़ोसी भी पढ़ेगा। तो सभी को एक साथ क्या करना है, बुक्स को पढ़ना है। बुक्स पढ़ना जो है वो अब लोगों के बीच में एक कल्चर बन चुका था कि अगर आप बुक्स नहीं पढ़ते तो आप सोसाइटी का पार्ट ही नहीं हो।
आप जो है इंटेलेक्चुअल ही नहीं हो, आपके पास नॉलेज ही नहीं है। आज हर एक माँ बाप चाहता है कि उसका बच्चा जो है वो अच्छी सी अच्छी स्कूल के अंदर एजुकेशन ले, अच्छी सी अच्छी नॉलेज जो है वो गेन करे, क्योंकि सबको पता है कि ये चीज जो है वो रिक्वायरमेंट है। तो बस लोगों को यही लगने लग गया था कि ये जो बुक है ना वो तो हमारी रिक्वायरमेंट है। जब लोगों को लगने लग गया रिक्वायरमेंट है, लोगों को लगने लग गया कि हाँ अब बुक्स को पढ़ना ही पढ़ना पड़ेगा, तभी लोगों के बीच में एक नया कल्चर आ जाएगा। अब देखो कुछ बच्चे अभी भी ऐसे होंगे जिन्हें नहीं समझ में आया होगा, बस इतना समझ लो बेटा यही चीज़ है। लोगों को ऐसा लग रहा था कि हमें पढ़ना चाहिए, सभी लोगों को लगने लग गया कि हमें पढ़ना चाहिए, उसे हम कल्चर कहते हैं। कौन सा कल्चर कहते हैं? उसे हम एक रीडिंग कल्चर कहते हैं। छोटा सा है। अब कल्चर की डेफिनेशन के पीछे इधर उधर पागल होने की जरूरत नहीं है, वक्त के साथ कुछ समझ जाओगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं, एक नया कल्चर आता है जो पहले रिस्ट्रिक्ट था सिर्फ और सिर्फ एलिट्स तक। पहले के टाइम में जो बुक्स थी वो हैंड प्रिंटेड हुआ करती थी। हैंड प्रिंटेड जो बुक्स हुआ करती थी वो बहुत ही ज्यादा महंगी हुआ करती थी। अब महंगी होने के कारण वो सिर्फ और सिर्फ जो एलिट्स हुआ करते थे ना उनकी ही संपत्ति, मतलब उनके ही पास में वो रहा करती थी, ज्यादा लोग उन्हें अफोर्ड ही नहीं कर सकते थे। चलो ठीक है, अब बुक्स का प्रोडक्शन बढ़ गया था, बुक्स की कॉस्ट कम आ गई थी, तो अब सभी लोग जो थे वो बुक्स को बाय कर सकते थे। अब एलिट्स जो है वो जरूरी नहीं थे कि वही सिर्फ और सिर्फ बुक्स को बाय करेंगे। अब हर कोई पर्सन जो था ना वो बुक को बाय कर सकता था। पर हम ये देखते हैं ना कि अगर एलिट्स जो थे वो बुक्स को बाय करते थे तो जो कॉमन पीपल थे उनके साथ क्या होता था, कॉमन पीपल्स क्या किया करते थे? तो कॉमन पीपल जो थे ना वो ओरल कल्चर के ऊपर रहा करते थे। ओरल कल्चर क्या होता है तो देखो बच्चों, होता यह है ना कि हम कुछ चीजें जो होती है वो लिखते हैं, ठीक है, और कुछ चीजें होती है जो हम बोलते हैं। जो हम लिखते हैं उसको हम रिटन कल्चर कहते हैं, और ओरल कल्चर मतलब जो चीजें हम बोलते हैं, क्या करते हैं, जो चीजें हम बोलते हैं उन्हें हम हमारा ओरल कल्चर कहते हैं। तो समझ में आया ओरल कल्चर क्या है? जो चीजें हम बोल के समझा सके एक दूसरे को। जैसे कि दादी नानी की कहानियां होती है, नानी माँ कहानियां सुनाती है ना अलग अलग टाइप की, बस वही जो चीजें हम बोल के समझा सके एक दूसरे को। जैसे कि दादी नानी की कहानियां होती है, नानी माँ कहानियां सुनाती है ना अलग अलग टाइप की, सुनाई होगी वो कहानी उन्हें याद रही तो वो उन्होंने अपने ग्रैंड पेरेंट जो ग्रैंड चिल्ड्रन थे उनको उन्होंने सुना दी। तो ये जो चीज है ये ओरली ट्रांसमिट हो रही है, एक जगह से दूसरी जगह जा रही है। अब ओरली कॉमन पीपल के लिए उस समय क्या ट्रांसमिट हो रहा था, तो वो थे सेक्रेड टेक्सेस। तो हम देखते हैं फिफ्टीन सेंचुरी सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर लोग बहुत ज्यादा रिलीजियस थे, तो उनके लिए सबसे पहली जरूरत थी क्या, रिलीजन। उनके लिए सबसे ज्यादा जरूरी थी सेक्रेड टेक्स्ट की। आपने देखा होगा कि इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया के अंदर गुरुकुल वगैरह हुआ करते थे, नॉलेज हुआ करती थी। तो उस समय भी हम अगर बात करें कि उस समय जो लोग होंगे वो क्या देखते होंगे, क्या वो पढ़ते होंगे, तो वो थी सिर्फ और सिर्फ उनकी ओरल कल्चर। मतलब ओरल कल्चर जो था ना वही वही एजुकेशन का एक सिस्टम था, जो लोग समझाया करते थे, सुनाया करते थे, लोग सुन लिया करते थे, मजा आता था, बस यही।
यही थे सेक्रेड टेक्स्ट, जो भी रिलीजन के रिलेटेड जो भी टेक्स्ट हुआ करते थे वो सब, ठीक है। बैलैड्स जो थे वो रिसाइटेड किया करते थे लोग, फोक टेल्स मतलब जो भी लोक कहानियां होती है वो सब हम लोगों को सुनाया करते थे। साथ ही साथ जो एक कलेक्टिव जो स्टोरीज है, मतलब क्या करते थे, जो भी कोई कहानी सुनाया करता था सभी लोग उसके आसपास आके बैठ जाया करते थे, उसकी कहानियां सुना करते थे। होता क्या था ना कि एक पर्सन जैसे कि वो यहाँ पे कुछ ना कुछ वो स्टोरी वगैरह जानता है, तो वो यहाँ बैठ के कुछ ना कुछ स्टोरी सुना रहा है और यहाँ पे कई सारे नन्हे मुन्ने बच्चे बैठ के उसकी कहानियां सुन रहे हैं। तो बस यही हुआ करता था, ठीक है, क्योंकि उस समय तक लोग पढ़ना नहीं जानते थे। हम देखते हैं कि अगर हम प्रिंट के टेक्नोलॉजी से पहले चलें तो बुक्स जो थी वो बहुत ही ज़्यादा एक्सपेंसिव थी। एक्सपेंसिव होने के साथ साथ हम देखते हैं कि बुक्स जो थी ना उनका प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं होता था। बुक एक्सपेंसिव तो थी, क्यों थी? क्योंकि उसका प्रोडक्शन ज़्यादा नहीं होता था, और प्रोडक्शन जब ज़्यादा नहीं होगा तो वो सफिशिएंट नंबर्स में लोगों तक नहीं पहुंच सकती थी। हम ये देखते थे कि बुक पढ़ने वाले लोग भले ही हंड्रेड हो सकते हैं, पर बुक्स का जो प्रोडक्शन है वो तो सिर्फ और सिर्फ उस टाइम तक फाइव का ही हो रहा था। बुक्स का प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा कम था और इसके कारण बहुत ज़्यादा वो एक्सपेंसिव भी होती थी और साथ ही साथ वो सफिशिएंट नंबर में हर किसी तक नहीं पहुंच पाती थी। पर अब जो था ना चेंज आने वाला था, Printing Press के आने से एक वाइडर रीच लोगों तक पहुंचने वाली थी, ज्यादा से ज्यादा जो लोग हैं वो बुक्स को एक्सेस करने वाले थे। साथ ही हम देखते हैं कि अभी तक जो एक हियरिंग पब्लिक थी वो एक रीडिंग पब्लिक अब बनने वाली थी। हियरिंग पब्लिक को रीडिंग पब्लिक बनना ही प्रिंट रेवोल्यूशन कहलाता है। हियरिंग मतलब जो पहले लोग सुना करते थे, ओरली कल्चर, ओरल कल्चर चला करता था, अब वो ओरल कल्चर जो है चेंज होके एक रीडिंग कल्चर बनने वाला था। अब लोग जो है सुनना पसंद नहीं करेंगे, अब लोग पढ़ना पसंद करेंगे। लोग सुनना पसंद नहीं करेंगे, अब लोग पढ़ना पसंद करेंगे। लोग हियरिंग पब्लिक से अब बनने वाले थे एक रीडिंग पब्लिक। पर अभी भी एक चेंज आने, एक चेंज जब भी आता है ना, उसके सामने कई सारी प्रॉब्लम्स भी साथ में आ जाती है। प्रॉब्लम्स क्या आने वाली थी उसके बारे में अब हम बात करते हैं। तो देखो, Printing Press से बुक्स आ गई, ओके, बुक्स का प्रोडक्शन बढ़ा दिया, सभी लोगों तक बुक्स पहुंच गई। पर भाई सबसे ज्यादा जरूरी तो था ना लोगों को बुक्स का पढ़ना आना। अब लोगों को बुक्स अगर पढ़ने में ही नहीं आएगी, लोग लाइक पढ़े लिखे नहीं होंगे, तो उनके लिए बुक्स क्या है, बुक्स उनके लिए कुछ भी नहीं है, खत्म कहानी। तो हम ये देखते हैं कि यूरोप के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो ये आ जाती है कि वहां पे लिटरेसी रेट जो होती है वो बहुत ही ज्यादा कम होती है। वहां के लोग बुक्स को पढ़ना ही नहीं जानते, उनको लैंग्वेजेस वगैरह टेक्स्ट वगैरह कुछ आइडिया था ही नहीं। तो अब प्रॉब्लम क्या आ रही थी, अब लोगों को पहले तो पढ़ाओ, ठीक है, पहले उन्हें लिटरेट बनाओ, और लिटरेट बनाने के बाद जब वो पढ़ना सीख जाए तब उनको बुक्स पहुंचाओ। तो ये सारी चीज अब हम देखते हैं कि एक प्रॉब्लम के जैसे लोगों के लिए आने वाली थी। तो प्रॉब्लम क्या थी, लिटरेसी की थी, क्योंकि लोगों तक अब लिटरेसी पहुंचाना जरूरी था, लोगों को पढ़ाना पहले जरूरी था, तभी तो बुक्स पढ़ेंगे ना। तो बस यही हम देखते हैं कि जो बहुत ही ज्यादा लिटरेसी, जो लिटरेसी अगर रेट की हम बात करें तो वो ट्वेंटी सेंचुरी तक बहुत ही ज्यादा कम रही थी यूरोपियन कंट्रीज के अंदर। वहां के लोग ज्यादा पढ़े लिखे नहीं हुआ करते थे। मतलब है ना, एक आप अपन कभी कभी टोन अंदर सरकेज़म में भी किसी को बोलते हैं ज्यादा अंग्रेज मत बन, <laughs> बन जा हिंदुस्तानी, बन जा देसी, ज्यादा अंग्रेज मत बन। तो यही सीन जो था ना वो उन लोगों के साथ था। वो लोग भी उस टाइम तक उनके अकॉर्डिंग वो लोग वहां के देसी हो रखे थे, उन लोगों को खुद को पढ़ना नहीं आता था, वो खुद लोग है ना सिविलाइज नहीं थे और हमें सिविलाइज करने इंडिया आ चुके थे, ठीक है। हम ये देखते हैं तो ऐसे में किस तरीके से पब्लिशर जो है वो परसुएट करते थे एक कॉमन पीपल को ताकि वो बुक्स को वेलकम कर सके। मतलब अब पब्लिशर्स के लिए क्या था, उन्होंने तो प्रोडक्शन कर दिया, तो अब प्रोडक्शन करा है तो बुक्स को लोगों तक तो पहुंचाना भी तो जरूरी है। अब लोगों तक तो बुक्स को किस तरीके से पहुंचाया जाए, ये सबसे बड़ा टास्क था। अब ये टास्क जो है वो कैसे किया जाना था सॉल्व, उसके बारे में हम बात करते हैं। देखो जब भी किसी चीज की जरूरत होती है उसका सॉल्यूशन आपके सामने होता है पर आपको दिखता नहीं है, वो सॉल्यूशन निकालना पड़ता है। हर जगह लाइफ में ये चीज प्रॉब्लम आएगी, जो प्रॉब्लम होगी वो आपके सामने ही आगे खड़ी हो जाएगी कि हाँ लो बताओ क्या है, हम ही खड़े हैं, बताओ कहाँ जाओगे, ठीक है। बट कभी डरना नहीं है, उसके पीछे एकदम खड़े रहना, पड़ जाना कि हाँ ठीक है तू सॉल्यूशन तो खुद बताएगा अब, ठीक है। किसी भी प्रॉब्लम के पीछे पड़ जाओ, आपको सॉल्यूशन वो प्रॉब्लम खुद देके जाएगी, और जो सॉल्यूशन वो देके जाएगी ना वो लाइफ लॉन्ग आपके साथ रहेगा, आपको एक ऐसा पर्सन बना देगा ना कि आप पूरी लाइफ के अंदर किसी से कभी डरोगे नहीं। फिर एकदम लड़ने की एकदम वो रहेगी कि हाँ लड़ लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, पर पोलाइट वे में, ठीक है। आगे हम देखते हैं कि हाँ लोगों को अब है ना परसुएट करना था कि वो ज्यादा से ज्यादा प्रिंटेड बुक्स को पढ़े, समझे, उसको माने, ये सारी चीजें बहुत ही ज्यादा जरूरी थी। तो ऐसा करने के लिए अब जरूरी था लोगों लोग जो है वो करें, जो लिसनिंग है उसे एंजॉय करें, ठीक है। सेक्रेड टेक्स्ट जो है वो बोरिंग हुआ करते थे, अब लोगों को सेक्रेड टेक्स्ट से नॉवेल्स पे लाना था, स्टोरीज पे लाना था, उनको नई नई चीजों पे लेकर आना था, पोएट्रीज पे लेकर आना था, ताकि लोगों को ये लगे ना कि हाँ ये तो इंटरेस्टिंग है, ये तो सुनना पड़ेगा। अब सुनने के लिए, समझने के लिए, लोगों को एंजॉय करने के लिए बुक्स को बनाना था। पहले बुक्स जो थी वो सेक्रेड टेक्स्ट हुआ करती थी, अब लोगों को एंटरटेन करने के लिए बुक्स बनाई जाने लग गई थी ताकि लोगों को सुनने में मजा आए। जब एक बार सुनने में मजा आएगा तो आपको रहेगी कि हाँ चलो हम इसको पढ़ के भी देखते हैं। तो ऐसे में लोगों को मजा आए, लोगों के एंटरटेनमेंट के लिए कई सारे बैलेट्स जो थे वो लगाए गए, बहुत बहुत सारे बैलेट्स जो थे वो बनाए गए। साथ ही साथ बुक्स के अंदर फोक टेल्स को डाला गया, जो आपके आसपास की कहानियां हैं उन्हें डाला गया। जैसे कि अगर मैं गुजरात में रहता हूं तो गुजरात के आसपास के एरिया में जो भी छोटी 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 स्टोरीज है ना वहां की, उन्हें एक बुक के अंदर लाया गया ताकि लोगों को इंटरेस्ट आए कि हाँ ऐसा कुछ तो है ही है। तो एक एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए फोक टेल्स को उन बुक्स के अंदर सुनाया गया। फोक टेल्स के साथ अब उन बुक्स के अंदर पिक्चर्स को इंक्लूड किया जाने लगा ताकि जो पिक्चर्स है ना उसके थ्रू ही लोगों को पसंद आए कि ठीक है देखो आप कभी भी देखो, मेरा ये मेन मोटिव होता है, न्यूज़पेपर जब भी उठाते हैं ना तो आप देखना कई सारे आर्टिकल्स होंगे, कई सारे काम के होंगे, कई सारे काम के नहीं भी होंगे। अब सबसे पहले आपकी नजर कहाँ जाने वाली है, आपकी सबसे पहली नजर जाएगी किसी भी पिक्चर के ऊपर। पिक्चर अगर अच्छी है तो आर्टिकल भी पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऐसे में हम देखते हैं कि पिक्चर जो थी वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट थी। लोग ज्यादा से ज्यादा पिक्चर्स जो थे वो देखना चाहते थे। अच्छा एकदम है ना, विजुअल्स जो होते हैं ना, पिक्चर्स वगैरह होती है, पेंटिंग होती है, वो देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो बस यही लोगों के साथ था। तो ऐसे में पब्लिशर्स ने सोचा एक काम करते हैं, पहले तो बुक को एंटरटेनिंग बना देते हैं, उसके अंदर हम फोक टेल्स डाल देते हैं, फोक पोएट्रीज डाल देते हैं, साथ ही साथ हम उसके अंदर पिक्चर्स भी इंक्लूड कर देते हैं ताकि लोगों को मजा आए। अब इन पिक्चर्स को, इन सभी चीजों को लाने के साथ ही जरूरत ये भी तो थी कि पहले स्टार्टिंग फेज में लोगों को पता पड़े कि बुक्स जैसी कुछ चीजें होती हैं। तो ऐसे में गैदरिंग्स के अंदर बुक्स को पढ़ा जाने लगा। जहां पे भी लोग इकट्ठा हो जाया करते थे, जहां पे भी लोग एक साथ झुंड में आ जाया करते थे, वहां पे लोगों को बुक्स के बारे में समझाया जाता था, सुनाया जाता था कि देखो ये बुक्स है, बुक्स के अंदर ये स्टोरीज है। तो लोगों को भी मजा आता था कि हाँ देखो चलो बुक्स के अंदर अच्छी अच्छी स्टोरीज होती है, अच्छी अच्छी पोएट्रीज होती है, तो ये चीजें हमें भी पढ़नी है। तो ऐसे में एक रीडिंग जो कल्चर था ना, वो अब लोगों में आने वाला था, एक रीडिंग पब्लिक अब बनने वाली थी। तो अगले टॉपिक के अंदर हम बात करने जाएंगे इस रीडिंग की, किस तरीके से लोगों को लगने लगता है कि हाँ पढ़ना जरूरी, लोग पागल हो जाएंगे पढ़ने के बारे में कि और कुछ नहीं करना जीवन में, बस हमें क्या करना है, बुक्स को पढ़ना है। तो आज के हमारे इस वीडियो के अंदर हमने देखा कि किस तरीके से प्रिंट रेवोल्यूशन आता है, हमने देखा उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, लोग ज्यादा से ज्यादा पढ़ना चाहते थे, यही इसका इंपैक्ट था। ये सारी चीजें हम देखने वाले थे आज के इस वीडियो के अंदर, और इस वीडियो के अंदर ये सारी चीजें हम कवर कर चुके हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, वीडियो बहुत अच्छा लगे तो कमेंट करो, और अगर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए तो Scoreshala के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Friends, thank you.